असलाम वालेकूम वेलकम टो आसमास कुकिंग फीवर आज हम बनाने वाले हैं बैंगलोर को फेमस मीथा चाकना यहां पर मैंने लिया है 250 ग्राम गोश्ट जिसको मैंने छोटी छोटी तुकडों में इस तरह से काट लिये हैं अब मैं इसको यहां पर इस चाकने के लिए मैं य बड़ा साइस का ओनियन लिया है जिसे मैंने इसको भी चॉप कर लिया है अब इसे चॉप करने के बाद मैंने यहां पर तीन टमाटर ली हूँ जिसको मैंने इस तरह से मोटा मोटा रफली इसको चॉप कर लिया है और अब हम इसको जार में इसको पीस लेंगे और इसका पे बड़ी साइज का एक ऊनियन डाला है जिसको मैंने इस तरह से चॉप कर लिया है अब मैं आड करूँगी वन टीजपून जिंजर और वन टीजपून गार्लिक का पेस्ट अब को अच्छी तरह से सॉटे कर लेंगे और इसको अच्छी तरह से तीन मिनिट के लिए पका लेंग सौटे कर लेंगे सौटि करने के बाद मैं यहाँ पर आड़ करूंगी one and a half teaspoon chili powder one teaspoon नमक आफ teaspoon turmeric powder और one teaspoon coriander coriander धन्या पाउडर अब मैंने यहाँ पर गरम mas تم मसाला 1 आड़ किया हैं और इसको अब हम अच्छी तरह से mix कर लेंगे और इसको पान से दस मिनिट के लिए इसको कुक होने के लिए रख देंगे और मैंने यहाँ पर आसानी तरीखे से इसको कुकर में पका लिया है इसको हम विसल दे देंगे और अब मैं आट करूंगी यहाँ पर तमाटर का प्यूरे जो हमने खोपरा टमाटर को पीस कर रखा था, अब हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद हम कुकर का लिड बन कर देंगे और इसमें दो विसल आने तक गोश्ट को अच्छी तरह से गला लेंगे इसको अच्छी तरह से गलाने के बाद हम यहाँ पर एट करेंगे वन कप बीन्स हाफ कप मटर यानि पीस अब हम एट करेंगे हाफ कप कैरट गाजर को इस तरह से हमने रफली चौप कर लिया है अब कोई भी शेप में इसको चौप करके इस तरह से मोटा मोटा ही डालियेगा अब मैं यहाँ पर एट करूँगी हाफ कप आलू यानि मैंने यहाँ पर करीबन दो आलू लिये हैं जिसको मैंने अच्छी तरह से इसको मोटा मोटा ही इस तरह से कट कर लिया है वरना यह गल जाएगा इसलिए मैंने इसको आखरी में आलू को आट करेंगे आलू को आट करने के बाद अब हम लास्ट में आट करेंगे मेथी की भाजी यहाँ पर मैंने मेथी को अच्छी तरह से तोड़ कर इसको चौप करकर मैंने इसको धो लिया था इसको धोने के बाद हम आखरी में इसको एट करेंगे इसको एट करने के बाद अब फिर से हम इसको कुकर को बन करके अब हम इसको एक विसल के लिए पका लेंगे क्योंकि इस वेजिटेबल है तो बहुत जल्दी गल जाएंगे मैंने यहाँ पर वन क्लास वॉटर एट किया है पानी एट करने के बाद आप इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लें मिक्स करने के बाद फिर से इसको कुकर को लिट को बन कर दे और इसको वन विसल के लिए छोड़ दे आप देख सकते हैं यह पक चुका है पकने के बाद अब हम यहाँ पर इसको serving bowl में serve कर देंगे आप इसको रोटी, चावल या फिर चपाती के साथ इसको serve कीजेगा और मेरे चैनल को subscribe करें Thank you